स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल money hub पर। Atlantis exchange लगातार अपडेट पर अपडेट्स लेकर आ रही हैं, लेकिन इसी बीच एक bad news भी है। ये bad news Atlantis exchange के प्रति आपके मन में डाउट और शंका पैदा कर सकती है। और जो लोग हमेशा से कहते रहे हैं कि Atlantis exchange एक स्कैम प्रोजेक्ट है, उनके विचारों को तो और हवा मिल जाएगी ये bad news सुन करके। थंबनेल में आपने देख ही लिया होगा कि bad news क्या है। जी हाँ, Atlantis exchange का जो ऑफिशियल Twitter account था वो ट्विटर की तरफ से सस्पेंड कर दिया गया है। अब ट्विटर ने Atlantis exchange के ऑफिशियल Twitter हैंडल को सस्पेंड क्यों कर दिया है और इससे Atlantis exchange के प्रोजेक्ट पर क्या असर पड़ेगा और आगे अब क्या होगा, क्या उपाय है, क्या Atlantis exchange का Twitter हैंडल अब हमें देखने को नहीं मिलेगा, सब कुछ जानेंगे इस video में। उससे पहले yadi video पसंद आ रही है, अपडेट्स आपको चाहिए तो video को लाइक जरूर कर दीजिएगा और channel को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा जो भी लोग पहली बार इस channel पर आ रहे हैं। चलिए इसके लिए मैं आपको Twitter account पर लेकर के चलता हूँ। ट्विटर पर आप जानते हो कि Atlantis exchange का ऑफिशियल टेलीग्राम चैनल था, जहां पर बहुत सारे इसके फॉलोअर्स ऑलरेडी बन चुके थे और अब सडनली ट्विटर ने Atlantis exchange का जो Twitter हैंडल है उसको सस्पेंड कर दिया है। चलिए मैं आपको यहाँ पर सर्च करके दिखाता हूँ कि क्या ये बात सच है। चलिए मैंने यहाँ से अटलांटिक्स सर्च कर लिया है और आप यहाँ देख सकते हो Atlantis exchange का जो ऑफिशियल Twitter हैंडल था वो सस्पेंड हो चुका है। यहाँ आप देख सकते हो लिखा है अकाउंट suspended. क्यों सस्पेंड हुआ है वो यहाँ नीचे लिखा हुआ है, Twitter suspended accounts that violate the Twitter rules. यानी कि Atlantis exchange ने ट्विटर का जो भी रूल्स एंड रेगुलेशंस होता है उसको फॉलो नहीं किया, जिसकी वजह से उनका अकाउंट ट्विटर ने सस्पेंड कर दिया है। Atlantis exchange ने ऐसा क्या ही कर दिया कि ट्विटर ने Atlantis exchange का Twitter account suspend कर दिया है। यहाँ पर तो Atlantis exchange अपने नॉर्मल अपडेट्स ही अपलोड किया करती थी, पोस्ट किया करती थी। यहाँ पर किसी तरह का कोई वायलेशन हमें अभी तक तो देखने नहीं मिला, लेकिन फिर भी यहाँ पर Atlantis exchange का Twitter account suspend हो गया है। तो मैं आपको बता दूं इसके पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि Atlantis exchange पर लोग काफ़ी समय से इंतज़ार कर रहे हैं और बहुत सारे लोगों को लगता है कि ये स्कैम प्रोजेक्ट है और उन्होंने बार-बार Atlantis exchange का जो ऑफिशियल, अ, Twitter हैंडल था उसको रिपोर्ट मारा है। इतना जब रिपोर्ट किया जाता है किसी भी अकाउंट पर तो ट्विटर उसको सस्पेंड कर देती है क्योंकि वो अपने यूज़र्स को बहुत मानती है और उनके अकॉर्डिंग वो चलना चाहती है। किसी भी अकाउंट पर जब बहुत ज़्यादा रिपोर्ट्स किए जाए तो डेफिनेटली वो अकाउंट ब्लॉक किया जाता है, सस्पेंड किया जाता है। तो इसी रीज़न से atlantiscex exchange को भी यहाँ पर सस्पेंड कर दिया गया है, क्योंकि बहुत सारे लोग नाराज़ रहते थे हमेशा कि withdraw नहीं हो रहा है, इतना समय क्यों लग रहा है, ये स्कैम है, ये स्कैम है, ये स्कैम है। आप देखते होगे कि जब भी atlantiscex exchange Twitter पर कुछ भी ट्वीट करता था, कुछ भी पोस्ट करता था, तो उसके नीचे भर भर के कमेंट्स आते थे कि ये स्कैम है, ये स्कैम है। तो जितने लोगों का ये गुस्सा था atlantiscex exchange पर, उन्होंने यहाँ पर जाहिर किया, निकाला है और भर भर के रिपोर्ट किया है, जिसकी वजह से ट्विटर ने atlantiscex exchange का जो अकाउंट था उसको सस्पेंड कर दिया है। तो क्या हम ये मान लें कि atlantiscex exchange वाकई में स्कैम प्रोजेक्ट है? जी नहीं, बिल्कुल भी नहीं। ये जो रिपोर्ट्स किए हैं ये लोगों ने अपने विचारों को प्रकट किया है, जिसकी वजह से ट्विटर ने atlantiscex exchange का ऑफिशियल Twitter हैंडल यहाँ पर सस्पेंड कर दिया है। लेकिन इसका ये मतलब बिल्कुल भी नहीं निकलता कि atlantiscex exchange scam project है। ये होता है, बहुत सारे अकाउंट सस्पेंड किए जाते हैं लोगों के रिक्वायरमेंट पर। तो यहाँ पर एक सवाल और आता है कि ये जो अकाउंट सस्पेंड हुआ है, क्या इसका असर atlantiscex exchange के प्रोजेक्ट पर पड़ेगा? जी हाँ, बिल्कुल नेगेटिव असर तो पड़ेगा, क्योंकि लोगों में और जो ट्रस्ट बिल्ड हो रहा था वो और कम हो जाएगा और atlantiscex exchange जो मार्केटिंग कर रही थी वो और नीचे आएगी, उसका नेगेटिव असर तो ज़रूर से दिखता है। थोड़ा बहुत असर तो हमें ज़रूर देखने को मिलेगा atlantiscex exchange में, लेकिन इसका ये मतलब नहीं है कि ये स्कैम प्रोजेक्ट है। स्टार्टिंग समय में दिक्कत होती है, प्रॉब्लम्स होती हैं, यदि ये सही है तो अपनी जगह पर ये अड़े रहेगी और एक दिन अपने आप को ये प्रूव करेगी। अब तीसरा सवाल ये है कि क्या अब atlantiscex exchange का कोई भी Twitter हैंडल नहीं होगा, कोई भी ऑफिशियल Twitter अकाउंट नहीं होगा? जी नहीं, ऐसा नहीं है। उन्होंने इसके तुरंत बाद ही नया अपना अकाउंट ओपन कर लिया है ट्विटर पर ही, जिसका लिंक उन्होंने टेलीग्राम चैनल पर दिया है। चलिए वो हम आपको दिखा देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो उन्होंने तुरंत ही इसके बाद दिया है नोटिस टू एटलांटिस मेंबर्स, और लिखते हैं नीचे effective immediately our official Twitter account is, और वहाँ उन्होंने लिंक दिया हुआ है, उस पर आप क्लिक करेंगे। चलिए मैं क्लिक करके दिखाता हूँ। क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो atlantiscex exchange का नया Twitter अकाउंट यहाँ पर उन्होंने क्रिएट कर लिया है, जिस पर अभी बहुत कम फॉलोअर्स हैं, जबकि पहले बहुत ज़्यादा हुआ करते थे। तो आप इसको फॉलो कर सकते हैं अपडेट्स पाने के लिए, और पहले की तरह दोबारा से इसको कर सकते हैं। हालांकि कुछ हेटर्स की वजह से सस्पेंड हो गया था, तो आप हेटर्स ना बने पर सपोर्टिव बने, आप कुछ खोने से डरते हैं तो डिपॉजिट ना करें, कुछ दांव पर ना लगाएं, पर चीज़ों को सपोर्ट करें। जहां आपको लगता है कि चीज़ें स्कैम है तो वहां से आप बैक हो जाइए, वहां से आप पूरी तरीके से बैक हो जाइए। लेकिन यदि आपको लगता है कि चीज़ें सही हो सकती है तो उसको पूरी तरीके से सपोर्ट करिए। देखिए यहाँ पर आपको मिलेगा तो बहुत कुछ मिल जाएगा और यदि नहीं मिलेगा तो कुछ भी नहीं जाएगा, क्योंकि सब कुछ फ्री एयर ड्रॉप में हमें मिला हुआ है। तो जहाँ पर हमें दस रुपये का भी प्रॉफिट दिखता है, सौ रुपये का भी प्रॉफिट दिखता है, तो वहाँ हम बढ़ चढ़ कर उस चीज़ को प्रमोट करते हैं, वहाँ पर हिस्सा लेते हैं। यहाँ पर तो लाखों और करोड़ों रुपए हमें मिलने की उम्मीद है, लेकिन यहाँ पर लोग सपोर्ट नहीं दिखाते और हेटर्स की तरह रिपोर्ट मारना शुरू कर देते हैं। खैर कोई नहीं, सबकी अपनी अपनी विचार है, अपनी अपनी सोच है। बाकी आप अपने विचार नीचे कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। कोई भी हलचल होगी Atlantis exchange में तो हम आपको वीडियो के जरिए अपडेट करेंगे। इसके लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो पसंद आने पर लाइक कर दीजिएगा। मिलते हैं बहुत जल्द, तब तक रखिए अपना ख्याल, टेक केयर।